आधुनिक पैसे की प्रक्रिया। 1960 के दशक में शिकागो फ़ेडरल रिज़र्व द्वारा आधुनिक पैसे की प्रक्रिया modern money मैकेनिक्स नामक एक पुस्तिका प्रकाशित की गई, जिसमें साफ़ लिखा है कि बैंक वास्तव में जमा किए गए पैसे को क़र्ज़ के रूप में नहीं देते। अगर वे ऐसा करते तो कोई अतिरिक्त पैसा नहीं बनता। वे loan देते समय उधारकर्ताओं के लेन देन खातों में क्रेडिट के बदले में वचन नोट स्वीकार करते हैं। जिसका अर्थ यह है कि जब आप क़र्ज़ लेने जाते हैं तो वे पहले से जमा पैसे को क़र्ज़ के रूप में नहीं देते, बल्कि आपसे कहते हैं कि आप हमें ये वचन दो कि आप जितना पैसा loan लेंगे उसे आप ब्याज समेत वापस लौटाओगे। आपके इस वायदे के बदले में वो एक रसीद काट कर देते हैं, जिसे आप पैसा मान लेते हो। सुनार भी ऐसा ही करते थे जिसे पहले समझाया गया है। हमने पहले जो प्रक्रिया देखी उसमें सुनार दस परसेंट रिजर्व रखकर बाकी का सोना चांदी क़र्ज़ पर देता था, पर असलियत में वह सारा का सारा सोना चांदी रिजर्व के रूप में रखता था। अभी पैसे की मात्रा सौ ही थी जिसे ऊपर के चित्र में दिखाया गया है। जब कोई सुनार के पास पैसे लेने जाता था तो सुनार उससे वचन लिखवा लेता था कि वह व्यक्ति उधार लिए गए पैसों को ब्याज सहित लौटाएगा। इस वादे को अपनी संपत्ति मानकर सुनार उतना पैसा नहीं होते हुए भी उसे उतना पैसा देने की बात कर, करता था। चूँकि असल में उतना सोना चांदी सुनार के पास थी ही नहीं। वह कहता था कि मैंने आपको जो पैसा क़र्ज़ के रूप में दिया है वह मैंने आपके पास जमा कर लिया है। इसके बदले वह उस व्यक्ति को एक रसीद काट कर देता था जिसे लोगों ने पैसे प्रतीकात्मक मुद्रा के रूप में स्वीकार कर रखा था। इस तरह सुनार द्वारा जारी की गई रसीदों पर लोगों का विश्वास होने के कारण उसके घर में एक तरह से पैसे बनाने की मशीन आ गई, जिसे वह अपनी मनमर्जी से प्रयोग करता था। सुनार के पास जितना सोना चांदी रखा रहता था वह उससे दस गुना रसीद देता था। पैसा छाप लेता था, जिसका दसवां हिस्सा तो सही मायने में उसे बनाने का अधिकार था, पर बाकी के नौ हिस्से वह अपनी मनमर्जी से बनाकर क़र्ज़ देकर ब्याज वसूलता था। इस फोटो में आप अच्छी तरह समझ सकते हैं। इस तरह सुनार असली पैसे सुनार के पास जमा सोना चांदी वास्तविक मुद्रा में से नौ गुना पैसा loan लेता था। अगर उस पर छः परसेंट वार्षिक ब्याज भी लगे तो वह छः प्रतिशत न रहकर चौवन परसेंट हो जाता था। चौवन प्रतिशत सालाना ब्याज का अर्थ दो साल में सारा सोना चांदी इनका हो जाना। चूँकि सब लोग अपना सारा पैसा सुनारों के पास नहीं रखते थे, इसलिए दो साल की जगह इस काम को होने में कई साल लगे। दुनिया का लगभग सारा सोना चांदी जब इनका हो गया तो दुनिया को लूटने लूटने के लिए अब बिना सोने चांदी के आधार पर ऐसे ही पैसा छापकर क़र्ज़ पर देने का फैसला किया गया।
1933 में गोल्ड स्टैण्डर्ड समाप्त कर दिया गया, जिसका अर्थ यह था कि रसीदों के बदले अब आपको बैंकों के पास जमा सोना चांदी नहीं मिलेगा। यह दुनिया की आज तक की सबसे बड़ी लूट है। बहुत सारे लोगों को अभी भी भ्रम है कि कोई भी देश अपने पास रखे हुए सोना चांदी के आधार पर पैसा बना सकता है। अब सुनारों ने कागज़ का नोट बनाने का अधिकार तो केंद्रीय बैंक जैसे भारतीय रिज़र्व बैंक, RBI, federal reserve bank वगैरह को दे दिया, परंतु दुनिया के अधिकांश केंद्रीय बैंक प्राइवेट हैं और इन्हीं के लोगों की संपत्ति है। जो केंद्रीय बैंक सरकारी हैं, जैसे भारतीय रिज़र्व बैंक, इन्हीं लोगों की व्यवस्था के अंतर्गत है और सरकार का नियंत्रण केंद्रीय बैंकों पर न्यूनतम है। इस कारण आप भारतीय रिज़र्व बैंक के नोट पर पाएँगे कि केंद्रीय सरकार इस पर गारंटी दे रही है ताकि लोगों का विश्वास इस कागज़ पर बना रहे। अब सुनारों ने हर जगह अपने बैंक बना लिए और जैसे वैसे पहले सोना चांदी रखकर कागज़ की रसीद काटते थे, अब केंद्रीय बैंक द्वारा बनाए गए पैसों को रखकर दस गुना पैसे क़र्ज़ के रूप में दे देते हैं, जो सिर्फ़ लोगों के बैंक खाते में लिख लिखे रहते हैं, जबकि असलियत में बैंकों के पास होते ही नहीं हैं। जब तक सोना चांदी था तब तक ये लोग सीमित पैसा बना सकते थे, लेकिन अब ये लोग कागज़ के नोट रखकर पैसा बना सकते हैं। अंश रिज़र्व बैंकिंग इस प्रक्रिया से दुनिया का नब्बे पचानवे प्रतिशत पैसा केंद्रीय बैंक नहीं बल्कि व्यावसायिक बैंक बनाते हैं। एक तरह से पैसे बनाने का असली अधिकार किसी केंद्रीय बैंक जैसे भारतीय रिज़र्व बैंक या सरकार के पास ना होकर किसी नुक्कड़ चौराहों पर स्थापित व्यावसायिक बैंकों के पास है, जैसे आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक, city bank इत्यादि और इनकी लगाम विदेशी ताकतों के पास है। आज के समय जब कोई व्यक्ति बैंक में अपना पैसा जमा कराने जाता है तो बैंक आपके खाते में पैसे लिखकर आपको एक पासबुक या कागज़ के नोट दे देती है। जब किसी को क़र्ज़ की ज़रूरत पड़ती है तो बैंक सुनारों की तरह आपसे एक वादा लिखवा लेते हैं कि आपको ब्याज सहित क़र्ज़ वापस लौटाना होगा, जिसके बदले वो आपको क़र्ज़ देने की बात करते हैं, पर असली पैसा ना होने की वजह से वो सिर्फ़ आपके खाते में लिख देते हैं, जिस पर वे आपसे ब्याज वसूलते हैं। अब अगर किसी को एक लाख रुपए क़र्ज़ के रूप में चाहिए तो बैंक दे देते हैं और आपके खातों में लिख देते हैं। लिखे गए पैसों का दस परसेंट यानी एक लाख रुपए ही रिज़र्व के रूप में रखना पड़ता है, जिसे वो रिज़र्व बैंक से उधार लेते हैं। इस व्यवस्था को आप इस फ़ोटो में अच्छी तरह समझ सकते हैं। इस पूरी प्रक्रिया में पैसे की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जो महंगाई का मुख्य कारण है। केंद्रीय बैंक का उद्देश्य मात्र इतना है कि जितना पैसा बनाकर बैंक क़र्ज़ के रूप में देंगे उसका दस परसेंट बैंकों को अपने पास रिज़र्व के रूप में रखना होता है।
जो या तो लोगों के पास जमा किए गए पैसों से ही होता है और अगर नहीं होता तो वह केंद्रीय बैंक से बहुत सस्ते ब्याज पर क़र्ज़ ले लेते हैं। एक तरह से बैंक वालों के घर में पैसे का पेड़ है, जिससे पैसे तोड़कर जितना भी पैसे क़र्ज़ के रूप में दे सकते हैं।